नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का एक बार फिर से। दोस्तों, रावण ने अपने रावण संहिता में होली संबंधित कई प्रकार के उपाय एवं कई प्रकार के तांत्रिक प्रयोग बताए हैं, जो कि अचूक हैं, रामबाण हैं, कभी इसका प्रभाव विफल जाता नहीं। तो दोस्तों, रावण संहिता रावण द्वारा लिखित बहुत बड़ा दिव्य चमत्कारिक ग्रंथ है। रावण संहिता के अनुसार व्यक्ति अपने दुर्भाग्य को रावण संहिता में बताए उपाय से दूर कर सकते हैं। कैसा भी परेशानी हो, उनके जीवन में परेशानी चल रहे हो, उसे तत्काल दूर कर सकते हैं, समाप्त कर सकते हैं। दोस्तों, रावण स्वयं कहते थे, लक्ष्मी को प्रसन्न करके नहीं बल्कि तंत्र क्रिया करके टोटके से उन्हें प्राप्त करना चाहिए, क्योंकि लक्ष्मी का स्वभाव चंचलता है, वो एक जगह पर कभी स्थिर नहीं रहती। लेकिन तंत्र क्रिया करते हैं, होली के समय में कुछ उपाय करते हैं, तो इस उपाय से लक्ष्मी आजीवन दास बन जाती हैं, सिद्ध हो जाती हैं, और सिद्ध चीज मरते दम तक साथ नहीं छोड़ता। इसलिए लक्ष्मी को पूजा पाठ से नहीं बल्कि तंत्र क्रिया से प्रसन्न करना चाहिए, तंत्र क्रिया से बांधना चाहिए। तो आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को रावण संहिता में लिखे एक अचूक उपाय बताऊंगा, साथ ही साथ बृहत इंद्रजाल में भी ये जानकारी आपको पढ़ने को मिल जाएंगी। जो लोग गुरुमुखी होंगे, जिनको गुरु का ज्ञान प्राप्त है, ऐसे व्यक्ति को भी इस प्रकार के ज्ञान स्वतः ही मिलते हैं। देखिए, पुस्तकी ज्ञान से दोस्तों केवल आपको जानकारी मिलते हैं, लेकिन अनुभवी ज्ञान आपको हमेशा आगे बढ़ाते हैं। हो सकते हैं हमारे वीडियो को भी देख करके कोई चोरी करके और जानकारी बता दें, लेकिन हम अपने चैनल के माध्यम से प्राचीन ग्रंथों में लिखे तथा गुरुमुख द्वारा प्राप्त वही आसान जानकारी बताते हैं जो कि 100% प्रभावी हो, जिसका प्रभाव तीव्र हो, अचूक हो, जिसका प्रभाव उग्र रूप से काम करे। तो होली के दिन सभी लोगों को, प्राय जितने भी हमारे चैनल में जुड़े हैं, बहन हैं, भाई हैं, सभी लोगों को ये उपाय जरूर करना चाहिए। उपाय तो पुरुष को करना है, लेकिन प्रयोग महिला भी कर सकती है। किस प्रकार से करेंगे वीडियो में बताऊंगा। और इस प्रकार की जानकारी को, इस प्रकार के समय को अपने हाथ से मत जाने देना, क्योंकि दोस्तों होली पूरे वर्ष में एक बार आता है और होली के समय में जो भी तांत्रिक क्रिया करते हैं, जो भी उपाय करते हैं, साधना करते हैं, जो भी क्रिया करते हैं, वो 100% काम करते हैं, कभी प्रभावहीन होता नहीं, अपना हमेशा प्रभाव दिखाते हैं। और दोस्तों, मैं आप लोगों को जो रावण सीता में लिखे जानकारी बता रहा हूं, इस जानकारी से आपके सारे कष्ट मिटेंगे, सारे दुख तकलीफ दूर होंगे। और इतना ही नहीं, जो लोग चाहते हैं कि घर में स्थिर लक्ष्मी का वास हो जाए, उनके घर में ज्यादा से ज्यादा धन की प्राप्ति हो, तो ऐसे व्यक्ति को धन की प्राप्ति होना शुरू हो जाएंगे। जो लोग चाहते हैं कि पढ़ने लिखने में उनकी बुद्धि तीव्र हो जाए, बच्चे घर की पढ़ाई लिखाई नहीं करते, तो ऐसे बच्चे भी पढ़ने लिखने में स्ट्रांग हो जाएंगे। अगर आप चाहते हैं कि आपके घर में माता लक्ष्मी का सदैव वास बने रहे, या फिर आप जहाँ पे व्यापारी स्थान डालें, जहाँ पे आप अपनी दुकान धंधा वगैरह खोल करके रखे हैं और बिक्री अच्छे से नहीं हो पा रहे, ग्राहक नहीं आते हैं, तो आप देखना दोस्तों ये उपाय करने के बाद आपके दुकान में ग्राहकों की भीड़ बढ़ जाएंगे। तो चलिए जानकारी को ओर बढ़ते हैं, आप लोगों को किस प्रकार से कौन से उपाय करना है। जानकारी बताने से पहले, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले सभी लोगों से गुजारिश करना चाहूंगा दोस्तों, होली में कभी भी अकेले मत घूमना, कभी भी होली की रात्रि में अकेले मत घूमना, क्योंकि इस समय दैत्य शक्ति प्रबल अवस्था में होती है। दैवी और दैत्य ये दोनों शक्ति अपने चरम सीमा में होती हैं, तो कभी भी अकेले मत घूमना, खास करके जो चौराहे होती हैं वहां पे भूल करके मत जाना। होली के दिन बहुत ज्यादा तंत्र क्रिया किए जाते हैं और आप इसकी चपेट में आ सकते हैं। तो हो सके तो दो के संख्या में जाइए, तीन के संख्या में जाइए, इससे आप सुरक्षित रहेंगे। और क्योंकि दोस्तों जो दैवी शक्ति होती है ये आपको बचाने का काम करते हैं, लेकिन दोस्तों जो आसुरी शक्ति होती है होली के दिन ज्यादा से ज्यादा अगर सिंगल अगर सिंगल व्यक्ति देखें तो अटैक करते हैं, आपको नुकसान करने का काम करते हैं, आपकी आंतरिक चेतना को बांध देते हैं, आपकी बुद्धि को बांध देते हैं और आपको गलत सलत काम करवा के फंसवा भी देते हैं। और दोस्तों आपके कहीं ना किसी न किसी माध्यम से विनाश करते हैं। तो कोशिश कीजिए इस दिन अकेले ना घूमें और होली के दिन कोई आपके अपने ही कितने क्यों ना हो, अगर आपको मीठे पदार्थ दे, दूध से बने पदार्थ दे, तो स्वयं आपको नहीं खाना है, सर्वप्रथम तो उसे थोड़ा सा खिला देना, क्योंकि दोस्तों इस दिन बहुत ज्यादा तांत्रिक क्रिया किए जाते हैं। और दोस्तों अपने ही हमेशा पीठ पीछे वार करते हैं, इस बात का विशेष ध्यान रखना। आप सब हमें अपना गुरु मानते हैं, आप सब हमें अपना मार्गदर्शक मानते हैं, तो इसलिए हम इस प्रकार की जानकारी बता रहे हैं ताकि आप सब हमेशा सुरक्षित रहें, सावधान रहें। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले सभी लोगों से कहना चाहूंगा, कमेंट बॉक्स में अभी तक आपने ओम नमो भगवते वासुदेवाय नहीं लिखे तो लिख देना, क्योंकि होली का पर्व भगवान विष्णु को समर्पित है, भगवान नरसिंह को समर्पित है। और हाँ, अगर वीडियो में बताया गया जानकारी पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। दोस्तों प्राचीन ज्ञान एक मेरा चैनल नहीं, एक यूट्यूब चैनल नहीं, बल्कि आप सभी दर्शकों का परिवार है, आप सभी दर्शकों का एक आ, कहना चाहूंगा दोस्तों फैमिली है, जिसमें हम सब सदस्य जुड़े। मैं आप लोगों को सरल से सरल उपाय बताता हूँ, अच्छे से अच्छे अच्छे से अच्छे जानकारी बताता हूं, ताकि इस जानकारी से आप सब लोग जल्द धनवान बने, गुणवान बने, धन वैभव की कमी न हो, आपके घर में स्थिर लक्ष्मी का वास बने। तो होली के दिन करना क्या है, सभी लोग आपके घर में जितने भी लोग हैं, एक काम कीजिए, आपको सात प्रकार के अनाज लेना है। सात प्रकार के अनाज ले सकते हैं। सात प्रकार के अनाज में बहुत सारे अनाज होते हैं, लेकिन इस, इनमें से कुछ ऐसे अनाज हैं जो आप ले सकते हैं, जैसे कि चना है, राहल है, मसूर है, सरसों है, चावल है, उड़द है, हरी मूंग है इत्यादि। ये सात प्रकार के आपको अनाज लेना है। ये फिर आपके घर में जो सात प्रकार के अनाज हैं वो अनाज ले लीजिए। प्रयोग विधि ध्यान से सुनिए, रावण संहिता के आधार पे जानकारी बता रहा हूं। इस जानकारी से दोस्तों आप अपने स्वयं के कल्याण कर सकते हैं, अपने घर परिवार के कल्याण कर सकते हैं, घर परिवार का बंधन कर सकते हैं। एक ही दिन में घर परिवार के कोई मंत्र तंत्र नहीं जानते, कोई बात नहीं, आपके घर बंधन हो जाएंगे। ये फिर इस उपाय को करने के बाद अगर आपके जीवन में धन का अभाव है, धन आने का मार्ग बंद हो चुके हैं, तरक्की नहीं हो पा रहे, खूब तरक्की करेंगे, दिन दुगनी रात चौगुनी आपकी तरक्की होगा दोस्तों।
तो सात प्रकार के अनाज लेना है। और आपके घर में कितने लोग हैं ये देख लीजिए। जैसे कि आपके घर में सात लोग हैं, आठ लोग हैं, नौ लोग हैं या फिर चार लोग हैं, तो एक काम करना, सभी के शरीर से ये सात प्रकार के अनाज को बारी बारी से सर्वप्रथम तो एक अनाज लेना। जैसे कि मान के चलिए आपने चने लिए तो चने को सात बार उस व्यक्ति के शरीर से उतारना है और इसे एक पॉलीथीन में रख देना है। फिर चना के बाद दोस्तों आपने जैसे कि सरसों लिए तो सरसों को आपको सात बार फिर उनके शरीर से उतारना है और फिर आपको दूसरे पॉलीथीन में रख देना है, या फिर आप एक कटोरी भी रख सकते हैं, उसमें रख सकते हैं। तो इस प्रकार से सात बार सात प्रकार के अनाज को एक व्यक्ति के शरीर से सत सत बार आपको उतार करके रखते जाना है और सभी लोग अपने अपने शरीर से उतार करके एक ही स्थान में एक कटोरी में चना को रखते जाइए, राहल को, मसूर को, सरसों को, सात प्रकार के अनाज लिए उसे रखते जाइए। इसके बाद आपको होली जलते हुए आग के पास में जाना है, होली जलते हुए आग के पास में जाना है और पुरुष जाना है। और एक काम जरूर करना, ये उपाय करने से पहले आप जो है सात बार तो आप अपने घर से भी उतारा कर लेना, सात प्रकार के अनाज लेना है और सात प्रकार के अनाज को लेकर के सात बार आपको अपने घर का उतारा कर लेना है, सात बार अपने घर का उतारा कर लेना है। एक काम ऐसे कर सकते हैं, छोटा छोटा पुड़िया भी बना सकते हैं अनाज का, और पुड़िया बना करके आप अपने हाथ में रख लीजिए और सात बार आप अपने घर में घूम जाइए, जितने भी आपके घर के हिस्से वहां पे घूम जाइए, पुड़िया बना करके रख सकते हैं। ऐसे में टाइम हो जाता है, ठीक है, ये टाइम बचाएंगे। और इसके बाद दोस्तों आपको होली की परिक्रमा लगाना है, ये सात प्रकार के अनाज को लेकर के जाना है, होली की परिक्रमा लगाना है। और होली की परिक्रमा लगाते समय जब आप एक परिक्रमा लगाएं तो एक अनाज को जलते हुए होली में डाल देना है और प्रार्थना करना है कि हमारे से, हमारे घर से जितने भी नकारात्मक शक्ति हैं, तांत्रिक शक्ति हैं, ये सब जो सत प्रकार के अनाज में आए सब भस्म हो जाएं। और अनाज आप अपने घर में घुमा रहे बच्चों के शरीर से उतारेंगे, घर परिवार के सदस्यों के शरीर से उतारेंगे, तो एक बात जरूर बोलना है, बोलना है कि इनके शरीर में जो तांत्रिक क्रिया है, किसी भी प्रकार का बंधन है या फिर तंत्र प्रयोग है, सब ये चावल में आ जाए या फिर ये सत प्रकार के अनाज में आ जाए, इस प्रकार से प्रार्थना करना है दोस्तों। इसके बाद जो है बारी बारी से सात प्रकार के अनाज को सात परिक्रमा लगाना है। एक परिक्रमा के बाद एक अनाज डालना है, दूसरे परिक्रमा के बाद दूसरे अनाज को डालना है, तीसरे परिक्रमा के बाद तीसरे अनाज को डालना है। इस प्रकार से सात बार परिक्रमा करना और सात प्रकार के अनाज को जलते हुए अग्नि में डाल देना है। और आपने जो पुड़िया बना करके सात पुड़िया लेकर के आए थे घर का उतारा करने के लिए, घर को, घर का बंधन करने के लिए, घर से उतारा करके जो लाए थे उस पुड़िया को भी आप जो है सात बार जब परिक्रमा करेंगे, अनाज को डाल ले रहेंगे, इसके बाद इसको भी आपको डाल देना है। इसके बाद आपको होलिका माता से प्रार्थना करना है कि हे होलिका माता, हमारे घर में जो तंत्र क्रिया थी, हमारे घर में अलक्ष्मी थी, हमारे घर में जो अशांति थी, वो सब आप भस्मा कर दीजिए। या फिर घर परिवार के लोगों में जो तांत्रिक क्रिया थी, बच्चे को नजर दोष लग जाते थे, समस्या होती थी, माता आप सबको खींच लीजिए। इस प्रकार से आपको प्रार्थना करना है। परिक्रमा लगाने के बाद इसके बाद आपको होली माता की थोड़ी सी, होलिका माता की थोड़ी सी राख आपको लेकर के आ जाना है। होली माता की थोड़ी सी राख आपको लेकर के आ जाना है।
और जब आप राख को लाएंगे तो घर के सभी लोगों को इसका तिलक लगाने के लिए बोलना और थोड़ी सी राख खाने के लिए बोलना और थोड़ी थोड़ी राख आपको अपने घर में छिड़क देना है। दोस्तों जबरदस्त पावरफुल उपाय हैं। ये उपाय रावण संहिता में, बृहद इंद्रजाल में आपको पढ़ने को मिलेंगे और एक गुरु परंपरा से भी इस प्रकार की जानकारी बताए जाते हैं। तो इससे आपको बेनिफिट ये मिलेंगे कि घर में सारे तंत्र क्रियाओं समाप्त हो जाएंगे। घर में अलक्ष्मी है वह इस प्रयोग से जो है होलिका माता की अग्नि में भस्म हो जाएंगे और आपके घर देखना दोस्तों उसी टाइम से हल्का लगना शुरू हो जाएंगे। ये बहुत ही साधारण से उपाय हैं न, जिसमें आपको बहुत ही कम खर्चे आएंगे दोस्तों। बस घर की अनाज आपको लेना है और किसी भी प्रकार के आपको जैसे कि तांत्रिक वगैरह हैं इनके पास में नहीं जाना है। स्वयं आप जो है इन उपायों को करके घर से तंत्र क्रियाओं को भगा सकते हैं, घर को आप जो सुरक्षित कर सकते हैं। और घर के राख को, होली के राख को लाएंगे तो घर में पूरी तरीके से आपको छिड़क देना और प्रार्थना करना है कि होलिका माता आपकी राख हमारे घर का बंधन करे। दोस्तों आपके घर का संपूर्ण रूप से बंधन हो जाएंगे। और थोड़ी थोड़ी आप लोग तिलक लगाएंगे, थोड़ी थोड़ी खा लेंगे तो अगर शरीर में किसी भी प्रकार का तंत्र क्रिया अगर गलती से रुक भी जाए रहेंगे वो भस्म हो जाएंगे। जबरदस्त पावरफुल प्रयोग है। सभी भाइयों लोगों से प्रार्थना करना चाहूंगा ये उपाय जरूर करना। और ये उपाय कौन कर सकता है? तो कोई भी पुरुष ये उपाय कर सकता है, महिला को नहीं करना है, केवल पुरुष को करना है। छोटे बच्चे हैं वो भी कर सकते हैं, लेकिन 18 साल से थोड़े से ज्यादा होना चाहिए। तो दोस्तों हम प्राचीन ज्ञान चैनल के माध्यम से इस प्रकार की ज्ञान भरी जानकारी बताते हैं। हमारे ज्यादा से ज्यादा जो जानकारी होती है तंत्र क्रियाओं पर ही होती है और हम वही आसान जानकारी बताते हैं जिसमें अब सब लोगों का कल्याण छुपा होता है, आप सभी लोगों का अध्यात्म उन्नति छुपा होता है। जानकारी अच्छी लगी तो इसे अपने तक सीमित मत रखना दोस्तों, क्योंकि ज्ञान बढ़ाने से ज्ञान हमेशा बढ़ता है और भगवान भी आपकी मदद करेंगे जब आप इस वीडियो को शेयर करेंगे। आज की जानकारी बस इतना ही दोस्तों, धन्यवाद, नमस्कार।